नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु है, आप Bihar Ek Soch देख रहे हैं। देखिए, बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav कल शेरघाटी के अनुमंडलीय अस्पताल में जाकर Tejashwi Yadav जिस प्रकार छापा मारे, आपको बता दें डॉक्टरों के साथ स्वास्थ्यकर्मी और वहां के दवा का भी जायजा लिया। देखिए, बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav लगातार एक्शन मूड में दिख रहे हैं। कभी पटना के पीएमसीएच और एनएमसीएच में Tejashwi Yadav जिस प्रकार कार्य कर रहे हैं, आपको बता दें जब से मौजूदा महागठबंधन की सरकार बनी है और Tejashwi Yadav बिहार के डिप्टी सीएम बने हैं, उसके बाद से Tejashwi Yadav जिस प्रकार कार्य कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं बिहार की राजनीति में बड़ा बदलाव लाने वाला है। देखिए, कल तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, शेरघाटी अनुमंडलीय अस्पताल में Tejashwi Yadav अचानक पहुंच गए और डॉक्टरों से बात करने लगे, वहां के स्वास्थ्यकर्मियों से बात करने लगे, नर्स से बात की और वहाँ का जो मेडिसिन है यानी कि दवाखाना है उसका भी जायजा लिए और लोगों से बातचीत की है कि आखिरकार सरकार के तरफ से जो राशि आती है, जो फंड दिए जाते हैं अस्पतालों में, उसका फ़ायदा, जो सुविधा अस्पताल को दिया जा रहा है, लोगों को मिल रहा है कि नहीं, मरीजों को मिल रहा है कि नहीं, और मरीज के परिजनों से भी Tejashwi Yadav लगातार बात कर रहे हैं। देखिए, आपको वो दिन भी याद होगा जब Tejashwi Yadav पटना के एनएमसीएच हो या फिर पीएमसीएच में देर रात जाकर डॉक्टरों को फटकार लगाए थे और उसके बाद Tejashwi Yadav जिस प्रकार रैन बसेरा में पहुंचे थे देर रात, जो पटना के फुटपाथ पर सड़कों पर जो गरीब सोते हैं, रिक्शा चालक, उन तमाम लोगों से Tejashwi Yadav बातचीत किए और कंबल भी बांटे थे। देखिए, Tejashwi Yadav का अब पूरा साफ है, जिस प्रकार लालू प्रसाद यादव गरीबों के नेता कहे जाते थे, Tejashwi Yadav भी कहीं ना कहीं अपने पिता लालू प्रसाद यादव के ही चिन्हों पर चल रहे हैं, उनके ही पीछे चल रहे हैं, आप ऐसे कह सकते हैं। देखिए, Tejashwi Yadav लगातार बिहार की राजनीति में, यानी कि साफ है कि 2025 में जो चुनाव होने वाले हैं उसमें Tejashwi Yadav अपना आज से ही योगदान लगाने लगे हैं। देखिए, अब तो नीतीश कुमार भी कह दिए हैं कि Tejashwi Yadav के ही नेतृत्व में 2025 में चुनाव लड़ेंगे, लेकिन Tejashwi Yadav कल औरंगाबाद गए थे और वहां उन्होंने जाने के क्रम में भी आपको हम वीडियो दिखाए थे। उसके बाद Tejashwi Yadav जिस प्रकार गाना गाए अभिजीत भट्टाचार्य के साथ, वो भी सोशल मीडिया पर खूब सुर्खियां बटोर रहा है। लेकिन उसके बाद अनुमंडलीय अस्पताल गए शेरघाटी के Tejashwi Yadav और इस बीच उन्होंने जायजा लिया, अस्पताल में स्वास्थ्यकर्मी हो या फिर डॉक्टर हो, मरीज हो, तमाम लोगों से बातचीत करते हुए और निर्देश भी दिया कि अपने कार्यों को अच्छी तरह से निभाएं, अच्छा तरह से भूमिका करें कि लोगों को परेशानी ना हो, जो गरीब आते हैं इलाज कराने उनको पूरा सुविधा मिले। लगातार एक एक अपडेट आपको दे रहे हैं, आप Bihar Ek Soch पर बने रहें। धन्यवाद।